Hello traders, welcome back to my channel EquityStar. Traders, आज की इस video में जो हमारी मास्टरिंग कैंडलस्टिक पैटर्न की कोर्स थी उसका फोर्थ video ये है, ठीक है। इससे पहले मैंने तीन video ऑलरेडी दे रखे हैं, उनको भी ज़रूर देखिएगा। आज जो हम लोग इस कैंडलस्टिक में कवर करने वाले हैं इसमें है नाम इसका मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे बता दूं, मॉर्निंग स्टार को अगर हम देखते हैं हमेशा तो ये हम बॉटम में देखते हैं क्योंकि ये जो सेटअप है ये बाय के लिए यूज होता है, ठीक है। और जब भी इवनिंग स्टार का सेटअप को हम लोग देखते हैं तो ये टॉप पे हम लोग देखते हैं और सेल के लिए यूज करते हैं, ठीक है। ये दोनों में डिफरेंस पता चल गया होगा। अब हम लोग इसके डिटेल में जाते हैं। डिटेल में जाने से पहले गाइस, अगर video पसंद आता है तो video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे देखते हैं, पहले तो इसके पूरे फंडामेंटल को समझते हैं कि कैंडल स्टिक पैटर्न जो है मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार, ये फॉर्मेशन कहाँ पे होता है और फॉर्मेशन के कैसे इसको हम लोग यूज करेंगे, कैसा इंपॉर्टेंट है, कहाँ पे ये ज़्यादा स्ट्रांगली काम करता है, कहाँ पे वीक काम करता है, क्या इसके पॉजिटिवनेस है, क्या इसके निगेटिवनेस है, सारी चीज़ को समझेंगे। इसके बाद इसको हम लोग चार्ट पे कैसे देखते हैं, चार्ट पे कैसे यूज करते हैं, उस चीज़ को भी समझने का कोशिश करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे अगर मॉर्निंग स्टार को देखते हैं तो मॉर्निंग स्टार में आप ये देख लीजिए कि यहाँ पर पहला कैंडल रेड होता है और ये कैंडल ग्रीन होता है, ठीक है। ये दोनों कैंडल का कलर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये कलर सेम टू सेम होना चाहिए, ये वाली रेड होना चाहिए, ये वाली ग्रीन होना चाहिए, ठीक है। अब ये बॉटम लेवल में बनता है क्योंकि इसको हम लोग बाय के लिए यूज करते हैं। और ये कलर का, ये कैंडल का कलर जो लेफ्ट साइड होता है रेड होता है, फिक्स होता है, और जो राइट साइड होता है ये ग्रीन होता है, ये भी फिक्स होता है, ठीक है। अब जो मिडिल वाली कैंडल है ये वाली, ये हो सकता है अगर आपको ग्रीन ये नज़र आता है, ठीक है, अगर ग्रीन है तो आपके डायरेक्शन में, यानी कि ये जो सेटअप है मॉर्निंग स्टार, ये काफ़ी परफेक्ट है, ठीक है। ग्रीन होता है ये वाली मिडिल वाली, तो हो सकता है कभी-कभी आप इसको रेड कलर में भी देख सकते हैं, ये रेड कलर में भी आपको मिलेगा, लेकिन अगर वो रेड कलर में मिलता है तो भी ये मॉर्निंग स्टार आपको काम करेगा, ऐसा नहीं है कि काम नहीं करेगा। इसीलिए जो मिडिल वाला कैंडल है ये वाला, इसका कलर चेंज होते रहता है, इसको कलर से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जो लेफ्ट साइड होता है, जो राइट साइड होता है, ये रेड वाला कैंडल होना ही चाहिए, ये ग्रीन वाला कैंडल होना ही चाहिए। ये दोनों चीज़ें क्लियरली समझ में आया होगा। अब जो इसमें नेक्स्ट आता है, ये आता है कि कभी-कभी आप देखे होंगे कि ये वाला जो ग्रीन कैंडल है, सिर्फ ग्रीन कैंडल, क्योंकि बाय के लिए यूज करते हैं, ये जो ग्रीन कैंडल है कभी-कभी इसका हाइट जो है, कभी यहाँ पे ये क्लोजिंग करेगा, इतना बड़ा ये कैंडल बन जाएगा, ठीक है। कभी-कभी इतना बड़ा कैंडल बन जाएगा, इसका हाई यहाँ पे आ जाएगा और लो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है।
कभी-कभी क्या होगा, इसका जो ये जो यहाँ पे क्लोजिंग है, कभी-कभी इतना छोटा ही कैंडल यहाँ पे इस तरीका से बन जाएगा। तो ये कैंडल का साइज, ये जो ग्रीन कैंडल मैं बता रहा हूँ, इस कैंडल का साइज घटते बढ़ते रहता है, ठीक है। अगर मान के चलो ये वाली रेड कैंडल का जहाँ पे ओपनिंग है और जहाँ पे क्लोजिंग है, आपको बॉडी पूरी तरीका से क्लियर, बेसिक में मैंने ये सारी चीज़ें क्लियर किया हुआ है। ये कैंडल का बॉडी जहाँ पे ओपनिंग होता है, यहाँ पर अगर ये कैंडल मान के चलो बना हुआ है, यानी कि इसके करीब है, इसके नियर है, ठीक है, तब अप्रोक्सीमेटली ये कैंडल बहुत अच्छा से काम करेगा। लगभग 80% 70% इसकी एक्यूरेसी रहेगी यहाँ से आपको टारगेट देने में, अगर ये बाय ट्रिगर होता है, ठीक है। यहीं पे अगर इस कैंडल का हाइट इसका ओपनिंग से काफ़ी ज़्यादा होता है, मतलब यहाँ पे इस कैंडल का हाइट बॉडी इस तरीका से होता है, ठीक है, और ऐसे तो इसका जो एक्यूरेसी होता है टारगेट देने की वो होती है ऑलमोस्ट बोलेंगे आप 100% बोल सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज 100% कुछ नहीं होता मार्केट में, नाइन्टी नाइन परसेंट बोल सकते हैं, 96% बोल सकते हैं, इतना आप अप्रोक्सीमेटली बोल सकते हैं। इसके रीजन है, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, इसके रीजन है। रीजन समझते हैं कि ये जो ग्रीन कैंडल इसके बाद होता है, जिसका बॉडी अगर यहाँ पे आया होता है तो ये इतना स्ट्रॉन्ग होता है, ये पूरी तरीका से ये दो कैंडल जो इधर बना होता है इसके हाई को इंगल्फ कर लिया होता है, एक तरह से ये बुलिश इंगल्फिंग की तरह भी यहाँ पे काम करना स्टार्ट कर देता है। तो यहाँ पे हमारा एक तरह से डबल कंफर्मेशन हो गया कि यहाँ पे बुलिश भी दिखता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखता है, तो इसकी एक्यूरेसी जो है काफ़ी ज़्यादा होती है टारगेट देने की, राइट। ये चीज़ें भी हो सकती है। और एक डिफरेंस आपको ये भी देखना पड़ेगा कि ये जो मिडिल वाली कैंडल होती है ग्रीन कैंडल, ये परफेक्टली आपको डोजी बनेगा इस तरीका से, थोड़ा सा वॉल्यूम रहेगा, चाहे वो रेड बन जाए या ग्रीन बन जाए, लेकिन इसी टाइप से कैंडल रहेगा। कभी-कभी ये भी कैंडल बहुत बड़ा बन जाता, मतलब यहाँ से अगर देखें तो इतना बड़ा बॉडी बन जाएगा, ऐसे बन जाएगा, ठीक है। इसीलिए मैं बार-बार बोलता हूँ, जो चीज़ें आप पढ़ते हैं वो चीज़ें एग्जैक्टली चार्ट पे नहीं होता है, कुछ ना कुछ डिफरेंस होता है, यही डिफरेंस आपको देखने को वहाँ पे मिल सकता है। तो इसका पूरी तरीका से कंसेप्ट मैंने बताया कि कैसे करना। अब आते हैं कि बाय और सेल कैसे करना है। देखिए गाइस, अगर ये कैंडल, इस कैंडल का पूरी तरीका से ग्रीन कैंडल का हाइट इस रेड कैंडल के हाइट से नीचे है, देखिए जैसे कि अभी इसमें नीचे दिखाया गया है, अगर नीचे है तो यही वाला रेड कैंडल, यानी कि जो कैंडल सबसे बड़ा होगा इस ग्रीन कैंडल, रेड कैंडल में, ग्रीन कैंडल में, सबका हाइट देखेंगे, जो कैंडल सबसे बड़ा होगा उसके हाइट को मार्क करेंगे, ठीक है। और उसके हाइट पे अगर हम बाय करने जाते हैं तो ये हमारा सबसे बेस्ट एंट्री होता है। और स्टॉप लॉस की बात करें तो सबसे नीचे वाला कैंडल, यानी कि मिडिल कैंडल जो होता है उसका जो भी बॉटम होता है वहां पे हम लोग एसएल को लगाते हैं, ठीक है। ये समझ में आ गया।
और टारगेट की अगर बात करें तो यहाँ से जो हमारा एंट्री होता है, जो हमारा एसएल होता है, इसके बीच का यहाँ से लेके यहाँ तक जो भी डिफरेंस होता है, ये हमारा टारगेट होता है वन इस टू वन। समझ में आ गया होगा एंट्री कैसे करते हैं। अब यहाँ पे सेकेंड रीजन एक और हो सकता है, मान के चलो कि इसका हाइट जो है रेड कैंडल का यहाँ पे है और ग्रीन कैंडल का हाइट यहाँ पे है। अब इन केस अगर ये ग्रीन कैंडल इतना बड़ा यहाँ पे बॉडी वाला बन गया है, यानी कि काफ़ी बड़ा है और इसका हाइट ऐसे है, जब ये कैंडल बड़ा बन जाएगा तो फिर ग्रीन कैंडल के हाई जहाँ रहेगा वहाँ पे हम लोग बाय करेंगे, ठीक है, क्योंकि दोनों कैंडल में ये ग्रीन कैंडल काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, ठीक है, और स्टॉप लॉस यहाँ पे सेम रहेगा। समझ में आ गया? ये दोनों एंट्री का तरीका होता है मॉर्निंग स्टार में, जिसको हम लोग बॉटम लेवल पे फाइंड करते हैं। गाइज आगे बढ़ने से पहले मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ें बता देना चाहता हूँ। अगर अभी तक आपने मेरे फ्री TELEGRAM चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो video के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिए। और ज्वाइन करने के बाद दो दिन आपको वहाँ पे स्टे करना है, ट्रेड नहीं करना है, सिर्फ मेरे कॉल को ऑब्जर्व करना है। अगर आपको मेरी कॉल की लेवल, जो लेवल मैं देता हूँ, जो कॉल मैं देता हूँ, अपना व्यूज पोस्ट करता हूँ, वो अगर अप्रोक्सीमेटली आपको हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी लगती है, इससे पहले भी मैं बहुत सारे कॉल्स दिए हैं, सबकी कॉल की एक्यूरेसी काफ़ी तगड़ा है, आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हैं। ऐसे प्रीवियसली जो चीज़ें हो चुका है उस पर कोई भी बिलीव मत कीजिए, मैं भी बोलूँगा बिलीव ना करें, ठीक है। live आप लोग देखिए नेक्स्ट टू सेशन में, अगर आपकी एक्यूरेसी उसको लगता है कि आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग एक्यूरेसी है तो आप लोग चैनल में स्टे कीजिए, अदरवाइज चैनल को लीव करके जा सकते हैं। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जब भी चैनल को ज्वाइन करते हैं, मेरे video के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी लिंक से ज्वाइन कीजिए, क्योंकि मेरे बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं। अगर आप लोग वहां पे ज्वाइन होते हैं, मे बी आपके साथ स्कैम हो सकता है। और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट भी करूंगा, अगर आपको फेक चैनल दिखते हैं तो उसको प्लीज़ रिपोर्ट कीजिए, जिससे कि वो चैनल बैन हो, ठीक है। दूसरी बात है, अगर आपके पास कैपिटल बहुत कम है और आप ट्रेड करना चाहते हैं, learning करना चाहते हैं, तो गाइज आपके लिए बेस्ट ऑफर है। अगर आप मेरे साथ trading करते हैं, वो भी learning plus earning free of cost करना चाहते हैं, तो आपको सिर्फ मेरे लिंक से डीमेट अकाउंट ओपन करना होगा और डीमेट अकाउंट ओपन करके आप मुझे TELEGRAM पे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको TELEGRAM प्राइवेट चैनल में ऐड करूंगा और वो आपका life time free of cost रहेगा, जहां पे आप लोग मेरे साथ learning प्लस earning कर सकते हैं। तो ये एक लिमिटेड टाइम पीरियड ऑफर है, ये ऑफर ज़्यादा दिन तक नहीं रहेगा, तो जब तक है तो इसका बेनिफिट लीजिए, अदरवाइज जब ये क्लोज हो जाएगा तो फिर इसका बेनिफिट आप लोग नहीं ले सकते हैं। लिंक सारे चीज़ का video के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, वहां से जरूर चेकआउट कीजिए। गाइज अब हम इवनिंग स्टार की अगर बात करते हैं तो मैंने आपको इनिशियली बताया कि अगर ये टॉप लेवल पे फॉर्मेशन होता है तो हम लोग इसको सेल के लिए यूज करते हैं, राइट।
सेम एज it is इसमें भी वही होता है। कभी कभी ये कैंडल जो मिडिल वाला है इसका कलर ग्रीन भी हो सकता है या फिर ये रेड रहता है, तो इसकी एक्यूरेसी यानी कि परसेंटेज सेल साइड में जाने की काफ़ी ज़्यादा होती है, क्योंकि ये फेवरेबल होता है, कंटिन्यू ये दो रेड कैंडल होता है क्यों, और यहाँ पे ये सेलिंग प्रेशर को इंडिकेट करता है, मार्केट यहाँ से काफ़ी अच्छा सेल में जाने वाला है, राइट। और रियली अगर ये दोनों कैंडल रेड है तो इसका मतलब सेलिंग प्रेशर काफ़ी ज़्यादा है और जो सेलिंग साइड में यहाँ से हमारी एक्यूरेसी काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, ठीक है। अब यहाँ पे केस क्या आता है, कभी-कभी ये ग्रीन भी होता है, कभी-कभी रेड भी होता है, तो ये कलर मैटर नहीं करेगा। लेकिन ये दोनों जो कैंडल है, जो राइट है जो लेफ्ट है, अगर सेल के लिए जाते हैं तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी हमारे राइट साइड का कैंडल रेड होना ही चाहिए, ठीक है, और ये कैंडल ग्रीन होना ही चाहिए। यहाँ पे होता है क्या कि मार्केट अगर trending इस तरीका से अप है तो वो ग्रीन कैंडल बना के ही अप साइड जाएगा और वहां से एक ग्रीन कैंडल ओवर हो जाएगा तो उसके बाद रेड कैंडल बनेगा, और अप ट्रेंड अगर इंड होता है तो वहां पे सेलिंग प्रेशर आएगा और वो रेड कैंडल फॉर्मेशन होना ही चाहिए। इसीलिए ये दोनों कैंडल अपना कलर काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है और दोनों कलर का कैंडल का कलर इसी तरीका से इसको ग्रीन होना चाहिए, इसको रेड होना चाहिए, राइट। अब हम लोग सेकेंड केसेस में आते हैं। कभी-कभी ये वाली जो रेड कैंडल है, अभी तो ये देखिए इसका लो जो है इस ग्रीन कैंडल से नीचे है, मतलब पहले यहाँ पे बना है, सबसे नीचे ग्रीन कैंडल का लो है। कभी-कभी ये कैंडल बड़ा भी बन जाता है, अगर ये पहले छोटा है तो हम लोग सेल जो करेंगे इसी ग्रीन कैंडल के लो पे करेंगे यहाँ पे, ठीक है। ओवरऑल जो भी इस दोनों के कैंडल का लो रहेगा उसके नीचे हम लोग सेल ऑर्डर लगाएंगे और स्टॉप लॉस रहेगा ये वाली ऑर्डर, ठीक है, जो हमारा सबसे टॉप का रहेगा मिडिल वाला कैंडल, इसके हाई पे हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा अगर हमारा सेल यहाँ पे ट्रिगर होता है। सेकेंड केस में क्या आता है कि कभी-कभी ये वाला रेड कैंडल बड़ा होता है, इस तरीका से इसका बॉडी इतना बड़ा होता है, तो ये हमारा ज़्यादा फेवर करता है हमारी एक्यूरेसी यानी कि टारगेट देने की, क्योंकि ये कैंडल का कलर और बॉडी इतना बड़ा होता है कि ये दोनों कैंडल को पूरी तरीका से इंगल्फ कर लिया होता है। एक तरह से बियरिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न भी इसको हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। अगर ऐसा केस होता है, अदरवाइज ये हमारी टेंडेंसी जो है होती है टारगेट देने की, एक्यूरेसी जिसको बोल सकते हैं, वो काफ़ी इंक्रीज कर देती है। इसीलिए हम लोग जो सेल करेंगे यहाँ पे, हम लोग इसके लॉ पे करेंगे, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा बॉटम यही लगाया है, सबसे ज़्यादा नीचे ये है, ठीक है, और stop loss same as it is यहाँ पे रहेगा। तो दोनों कंडीशन मैंने आपको बताया, बॉटम में मॉर्निंग स्टार, टॉप पे इवनिंग स्टार फॉर्मेशन होता है, जिसको हम लोग बाय और सेल के लिए यूज करते हैं। तो गाइज आइए इसको हम लोग चार्ट पे एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं और समझने का कोशिश करते हैं।
ट्रेडर्स, यहाँ पे जस्ट एज इट इज मैं आपको मॉर्निंग स्टार का एग्जांपल को दिखाता हूँ कैसे चार्ट पे काम करता है। एग्जैक्टली जब भी हम लोग यहाँ पे मॉर्निंग स्टार को देखते हैं वो एक सपोर्ट लेवल पे देखते हैं, जहाँ से हमारी टेंडेंसी जो होती है टारगेट देने की काफ़ी ज़्यादा होती है। यहाँ पे देखिए प्रीवियस डे का मार्केट ये हाई था, इसको मार्केट आज ही ओपन हुआ, ब्रेकआउट करके ऊपर चला गया। प्रीवियस डे के अकॉर्डिंग ये एज ए रेजिस्टेंस काम कर रहा था, लेकिन जैसे मार्केट इसके ऊपर गया ये हमारा एज ए सपोर्ट काम करने लगा, ठीक है। तो अब जब ब्रेकआउट करके ऊपर गया है, एज ए सपोर्ट काम किया है, तो यहाँ पे हमारा फॉर्मेशन मॉर्निंग स्टार भी बन सकता है या फिर कोई भी कैंडलस्टिक पैटर्न यहाँ पे बनता है तो टारगेट देने की एक्यूरेसी काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाती है, ठीक है। यहाँ पे देखिए जैसे मार्केट ब्रेकआउट के बाद रिट्रेस करने आया तो यहाँ पे मॉर्निंग स्टार का कंप्लीट फॉर्मेशन किया है। ये वाली, ये वाली तीन कैंडल को आप सिर्फ देखिए, ये वाला तीन कैंडल जैसा मैंने बताया वैसा ही एग्जैक्टली है या नहीं है। पहला कैंडल जो है ये रेड कैंडल है, सेकंड जो यहाँ पे हमारा आता है, ये दोनों कैंडल का कलर इंपॉर्टेंट होगा, ये वाली ग्रीन कैंडल है, ठीक है। अब जो मिडिल वाली कैंडल है ये, इसका लेंथ देखिए काफ़ी ज़्यादा हाई भी है। जैसा कि मैंने आपको बताया, जो चीज़ें पढ़ते हैं और जो चीज़ें चार्ट पे बनता है थोड़ा बहुत डिफरेंस आपको यहाँ पे हो सकता है, जैसा कि यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। और ये कैंडल ग्रीन है, मैंने बताया था कि अगर ग्रीन है और मॉर्निंग स्टार फॉर्मेशन है वो भी एक सपोर्ट लेवल पे है, तो एक्यूरेसी जो होती है टारगेट देने की काफ़ी ज़्यादा हाई होती है। तो यहाँ पे हम लोग बाइंग के लिए क्या देखेंगे, इस रेड कैंडल में और इस ग्रीन कैंडल में कौन सा किसका हाई सबसे बड़ा है। हाई जो है ऑलमोस्ट बोलेंगे सेम पॉइंट पे है, सेम पॉइंट पे है तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, यहीं पे हम लोग एंट्री लगा देंगे। स्टॉप लॉस हमारा एज इट इज इसी जो मिडिल कैंडल है इसके लॉ पे हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस हो जाएगा, ठीक है। इसमें टारगेट, इसमें एंट्री और स्टॉप लॉस फिक्स होता है। टारगेट हम लोग ले, ले, हम लोग लेते हैं, जो एंट्री होता है जो स्टॉप लॉस होता है इसके बीच का जो भी डिफरेंस होता है ये वाला, ये हम लोग यहाँ पे टारगेट लेने का कोशिश करते हैं। और देखिए जैसे ट्रिगर हुआ, पहले तो वो नीचे भी आया लेकिन हमारा स्टॉप लॉस ये ट्रिगर नहीं किया। इसके बाद देखिए टारगेट हमारा काफ़ी स्ट्रॉन्ग टारगेट दिया है और टारगेट इतना बड़ा दिया है कि अभी आप लोग देखिए कितना बड़ा दिया है। Just as it is guys, हमारा जो एंट्री हुआ है वो यहाँ पे कहीं ना कहीं हुआ है और टारगेट आपके सामने देखिए कि कितना बड़ा टारगेट दिया है। तो कैंडलस्टिक पैटर्न काफ़ी अच्छे तरीका से वर्क करता है, हमको फाइंड करना आना चाहिए एग्जैक्टली कहाँ पे बनता है, तो कैसे वो ट्रिगर होना चाहिए और कितना टारगेट दे सकता है। ये चीज़ें अगर आपने फाइंड करना सीख लिया तो बहुत अच्छे तरीका से कैंडलस्टिक पैटर्न को यूज करके प्रॉफिट बनाया जा सकता है।
अब यहाँ पे देखिए गाइज, मैं आपको एक इवनिंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न का एग्जाम्पल दे रहा हूँ। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो ये मार्केट बॉटम लेवल से टॉप लेवल पे गया हुआ है, तो ये एज ए रेजिस्टेंस काम करेगा, ठीक है। और हमको क्या होता है, जब भी इवनिंग स्टार की बातें करते हैं तो वो हमको रेजिस्टेंस जोन में ही, यानी कि टॉप जोन में ही इसको हम फाइंड करते हैं, क्योंकि इवनिंग स्टार का हम लोग यूज जो है सेलिंग के लिए करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए, ये तीन कैंडल के फॉर्मेशन को सिर्फ आप देखिए, ये तीन कैंडल का मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल यहाँ पे मैं दे रहा हूँ। इससे पहले जो आपने चार्ट पे देखा था, जो मैंने आपको समझाया था, वो इस तरीका से ग्रीन कैंडल, ये इस तरीका से एक साइड यहाँ पे छोटा सा, मतलब इसको बोल सकते हैं डोजी कैंडल, और इस तरीका से ये जो है रेड कैंडल, ऐसा मैंने आपको एग्जैक्टली बताया था, ठीक है। यहाँ पे देखिए केस क्या है, यहाँ पर जो ये रेड वाला ये जो कैंडल है, ये कैंडल काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे नीचे तक बना हुआ है। मैंने आपको एग्जाम्पल में काफ़ी क्लियर बोला था कि ऐसा भी केस आपको देखने को मिल सकता है। और जस्ट एज इट इज देखो, यही वाला एग्जाम्पल यहाँ पे है। ग्रीन कैंडल, ये दोनों कैंडल का कलर मैटर करेगा सामने वाला का, ये ग्रीन ही होना चाहिए, ये रेड ही होना चाहिए, क्योंकि सेलिंग के लिए यूज करते हैं। और ये टॉप पे फॉर्मेशन होता है जिस जो इवनिंग स्टार के नाम से जानते हैं। ये वाला जो रेड कैंडल है, ये पूरी तरीका से देखिए इस दो कैंडल के लो को पूरी तरीका से ब्रेकडाउन भी कर दिया है। और अगर ये कैंडल यहाँ तक ऐसे बना होता बॉडी तो इंगल्फ भी कर लिया होता। लेकिन यहाँ पे अगर फिर भी ये रेड वाली कैंडल जो तीसरा कैंडल है, ये दोनों कैंडल के लो को अगर ब्रेकडाउन कर दिया है तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट यहाँ से सेल में जाएगा। और हमारा जो सेलिंग एंट्री होगा वो होगा इसी कैंडल के लो, क्योंकि सारे कैंडल का जो भी ऑफर और लो होता है वहाँ पे हमारा सेल एंट्री होता है। और स्टॉप लॉस हमारा अगर ये दोनों सेम पॉइंट पे है तो यहीं पे स्टॉप लॉस हो जाएगा। अदरवाइज अगर ये मिडिल कैंडल थोड़ा सा भी बड़ा होता तो इस कैंडल के हाई पे हमारा स्टॉप लॉस होता। और टारगेट की अगर बात करते हैं तो जो स्टॉप लॉस रहता है वो और जहां पे एंट्री होता है वो, इसके बीच का जो भी डिफरेंस होगा ये हमारा टारगेट हो जाएगा। और आप देखो जैसे यहाँ पे सेल एक्टिवेटेड हुआ हमारा इस पॉइंट पे, सेल होने के साथ ही मार्केट में टारगेट देखिए कितना बढ़ा दिया है, एटलीस्ट वन इस टू वन तो यहाँ से आपको देखने को मिल ही गया है, ठीक है। उसके बाद लास्टली इसी डायरेक्शन में मार्केट क्लोज भी हो गया है। तो यही चीज़ें हैं, इसी को देखना इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो मॉर्निंग स्टार को भी देख सकते हैं, देखिए एज ए सपोर्ट काम कर रहा है। यहाँ पे इस तीन कैंडल को आप ले सकते हैं, ठीक है, तीन कैंडल को लेंगे लेकिन दोनों साइड का कलर जो है यहाँ पे ग्रीन है, तो इसीलिए ये कैंडलस्टिक पैटर्न यहाँ पे फेल कर गया। अल्टीमेटली इसको हम लोग bullish candlestick pattern form formation कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग सोच सकते हैं, क्योंकि ये दोनों कैंडल, कैंडल का कलर अल्टरनेट है और ये दोनों कलर का कैंडल राइट और लेफ्ट वाला सेम है, तो ये मॉर्निंग स्टार तो नहीं हो सकता है, लेकिन as a bullish engulfing candlestick pattern यहाँ पर हम लोग बाय कर सकते हैं और टारगेट देखिए आपके सामने है। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि कहीं मॉर्निंग और इवनिंग स्टार ही बने, ठीक है, बहुत सारे कैंडलस्टिक पैटर्न है, जो भी वहां पे बनता है उसके अकॉर्डिंग हम लोग सटीकली उस पर यूज करते हैं।
लेकिन उस कैंडलस्टिक पैटर्न का अच्छे तरीक़ा से जानकारी होना ज़रूरी है, ठीक है। तो गाइज मुझे उम्मीद है कि ये video आप लोग को काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपके लिए नॉलेजेबल है, आपने कुछ सीखा है, तो गाइज video को लाइक ज़रूर कीजिएगा और video को शेयर उन तमाम लोगों के साथ कीजिएगा जिनको इनकी सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो। और चैनल में नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए इसी टाइप के लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव video के लिए। तो मिलते हैं इसी तरह एक नेक्स्ट video में। Thank you so much for your love and support.